तो आज किछन में बन रहा है तो आज हमारे किछन में बन रहा है अचार गोश्ट जो निहाएत मज़ीदार लगता है मैंने जिन्जर गार्लिक पेस्ट है और शानका यहां अचार गोश्ट मसाला मैंने 2 टेबिल स्पून में शहंन का मसाला यूज कर दी हूं मगर मैं बनाऊंगि अपने स्टाइल मैं ठीके और साथ ही ले लिया है वनopard टीस्पून मैंने सफैस जीरा 1 टेबिल इस्पूर और हल्दी हाफ टेड़ी चाफ मसाला मैंने लेमन मैट करके मिर्चों में फिल कर लिया है यहां मैंने मिर्चे लिए पांच अगर आप लोगों को ज्यादा पसंदे तो आप लोग ज्यादा भी डाल सकते हैं क्योंकि मेरे बच्चे ज्यादा नहीं खाता ह इसलिए मैंने सिर्फ पांच लिये साथ ही ले लिया है कुकिन के लिए कुकिंग और यहां पर मैंने साथ से आठ टेमाटर लिये थे और उसको मैंने इस तरहां से ग्रैंड करके पेस्ट बना दो ग्रेवी कम चाहिए तो आप चार से पांच भी ले सकते हैं बट मुझे यहां पर मैंने अधा प्याली ओई दाल दिया है और दिरम हो गया है और आप साथ ही इसमें डाल देंगे सफैजीरा राइदाना और कलॉण जी बिस्मिल्ला रमान रहे इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है और वैसे भी आचार गोश्ट बन रहे है तो यह तो इसके मैं अउन रिटीन से इसको ने दो साथ ही एड कर देंगे यहां जी ज़िन गान्री पेस्ट पिसमिल्ला रमान रहे है अज़का सई से बहुत भूनेंगे और साथ ही इसमें और ऐसमें आट कर देंगे गोश्ट बिसमिल्ला रहा है। तरहां जीजर गांडी के साथ अगर हम गोश्ट को घुमते हैं तो गोश्ट में बहुत अच्छे साथ लेवर आ जाता है और यह बहुत लगने का फिर रड़ी होता है इसका कलर हुए इसका कलर चेंट हुए तक कि हम इसे अच्छा सब घुम लेंगे कि आप ट्राइब कीजिएगा इंशालला आपको जलूर पसंद आएगा शान का जो यह अचार बोश्ट मरसाला है इसमें भी रैसिपी है मगर मैं अपनी रैसिपी से यह बनाती हो क्योंकि उसमें थोड़ा सा मुझे जूजट लगती है कि टिमाडर अलग बून के डालना पड मज़ेदार सा राडी हो जाता है तो एक सी दो मिनट को गए है मुझे इसको फूलते हुए अब इसके ताकी आट कर देंगे हम दली इसको लाए अपना लेगे अपना लेगे अ साथी एट कर देंगे घर के मसाले जो हमने निकाले थे और साथी शान का चारगोष्ट मताला मैं बाहिर के मसाले बहुत कम यूज़ करती हूं लेकिन जब भी यूज़ करती हूं तो मैं शान के परती हूं कि मुझे शान का फ्लेवर मसालों का फ्लेवर बहुत अच्छा जानाती हूं आपके हम एक कर देंगे समें सॉल और जो हमने ग्रैंट करके रखे ते टिमाटर इस लिए अब हम इसमें कोई पानी वगारा कुछ एड़ नहीं करेंगी क्यूंकि पार टिमाटर ग्रैंट करेंगे तो मैंने उसमें पानी डाल जिया था तो बस अब हम इसे ऐसे ही इसको पहले हम वाई लाने तक पकाएंगे और फिर इसको लो फ्लेम करके तक्रीबान एक से डिएड़ घंडे पाट देंगे जी तो यहां पर हम इसमें पानी बिल्कुल एट नहीं करेंगे क्यूंकि जब हमने टिमाटर ग्रैंट करेंगे तो इसमें मैंने थोड़ा सा पानी मिला लिया था बस हम इसे वाई आने तक पकाएंगे यहां पर आ चुका और देखे पानी दैटेंगे का जिर्वडाल से अच्छे से बूल कर देखें मुझे ग्रेवी ज्यादा चाहिए तो एक से ब्होन के अखे बूल लेते हैं और ऑईल भी देखें काफी हद तक के ऊपर आ गया है बस अब इसको एक से दो मिनट और भूनेंगे जी तो यहां पर देखें ऑईल उपर आ गया है और यह अच्छे से भून चुका है तो अब जो हमने मसाला भर के मिर्चे रखी थी वो इसके उपर रख देंगे ताके वो दम की आंच में वो अच्छे से कूप हो जाएं मिर्चों से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है तो आप भी जरूर डारिएगा तो अब हम इसको एक दम लो फ्लेम करके तकरीबन एक दो से तीन मिनट तक के लिट लगा के रख देंगे ताके मिर्चे थोड़ी सी अच्छी सी कूप हो जाएं जी तो यहां एक से दो मिनट हो गए हैं और मिर्चें भी अच्छे से कूप हो गई हैं और सालन हमारा बिलकुल रैडी हो गया चलिए मैं आपको डिश आउट करके दिखाती हूँ अच्छे सा फलेवर का यह बनता है अचार गोष्ट आप जरूर ट्राइ कीजिएगा इंशाल्ला आपको पसंद आएगा तो यहां पर बनकर रैडी है अचार गोष्ट इसको आप चपातियों के साथ सर्फ कीजिए या चामलों के साथ सर्फ कीजिए आपको बहुत मजे का लगेगा जी तो ये थी हमारी आज की रेसिपी उमीद करती हूँ कि आपको पसंद आए पसंद आए तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए अल्ला हाफिस